क्या बंगाल चुनाफ में कामयाब हो पाईगी भाशपा की रणनी थी पक्षिम बंगाल में सत्ता पर खाबिज होना भाशपा का लक्ष भाशपा का हरताफ विफल करने के लिए ममता भी तैयार रच्च में कुल मतदाताओं की संख्या 6,7,6,6,6,8,6 नमस्कार अजाद सिपाही विसेश में आपका स्वागित है मैं हूँ राकेश सिंग पक्षिम बंगाल में अपरेल मई में 294 सीटों पर होने वाले विधान सभा चुनाफ से पहले भाशपा की मोहीम ने रच की रचिती करमाती है भाशपा चुनाफ से पहले मम्ता को कमजोर करने की रणनीती पर काम कर रही है और इसी रणनीती में उसे आशतीत सफलता भी मिलती दिख रही है वही भाशपा की इस रोणनीती को भाप कर मम्ता बैनरजी पार्टी और संगठन को भरसक एक जुट रखने में चुटी हुई है मम्ता के सामने चुनाती ये है कि उन्हें एंटी इंकम्बेंसी के खतरे से भी निपटना है और सत्ता पर भी अपना कब्जा बनाए रखना है वही चुनाफ में 200 सीटें चीतने का दावा करने वाली भाशपा बंगाल चुनाफ में इस लक्ष को हासिल करने के लिए एड़ी चोटी एक करती दिख रही है बंगाल में तुरुनमुल कॉंग्रिस और भाशपा की चुनावी रणनीती को रखांकित करती दैनंध रॉय की रिपोर्ट तीस जनवरी को जब नई दिली में तुरुनमुल कॉंग्रिस छोड़ने वाले रॉचे के पुर्वमंत्री रॉचेव बैनर जी बाली की विधायक वैशाली डालमिया उत्तर पाड़ा विधायक प्रवीर खोशाल राना खाठ पक्षिम के पुर्व विधायक पार्थ चैटर जी, हावड़के पुर्वमेयर रथीन चक्रवरती और अभिनेता रूतर नील खोश अमित शाह से मिलकर भाशपा में शामिल हुए तो ये भाशपा खेमे के लिए किसी बड़ी सफलता की तरह था क्योंकि बंगाल चुनाफ में मंता बैनर जी को परास्त करने के और यहां भाशपा को मजबूत करना इसके अगले दिन 31 जनवरी को हावड़ा के दो मुर जोला में भाशपा ने एक बड़ी रैली की इस रैली में अमित शाह ने वीडियो कान्फरेंसिंग के जरिये हुंकार भरते हुए कहा कि बंगाल में परिवर्थन की लहर चल रही है पक्षिम बंगाल में भाशपा की स्तरकार बनने के बाद पहली कैबिनेट की बैठक में रच की सभी लोगों को आयुशमान भारत योचना का लाब हमिले इसका फैसला लिया जाएगा ममता अपने भतीजे को मुख्य मंतरी बनाने के एजेंडे पर काम कर रही है मैं जल बंगाल को सोनार बंगला बनाने का लक्ष्य पूरा किया जाएगा इस सभा में केंद्री कपड़ा मंतरी स्मृती इरानी ने कहा कि तुरुनमुल कॉंग्रिस में कोई रोस्ट्रवादी नहीं रह सकता इधर साथ फरवरी को प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी का बंगाल के हल मा, माटी और मानुष सरकार सत्ता में बरकरार रहेगी इधर एक फरवरी को भाश्पा पर निशान साथते हुए कुलकता के नेताजी इंडोर स्टेडियम में आयोजित सभावे मुख्य मंतरी मामताब एनरजी ने कहा कि भाश्पा गैस का गुबारा है जो केवल मीडिया मे ही जिन्दा है ये दागियों के लिए वाशिंग मशीन भी है चिंदा की कोई बात नहीं है मा, माटी और मानुष सरकार सत्ता में बरकरार रहेगी डगैतों ने अचानक बहुत पैसा जमा कर लिया है वे केवल पैसे के लिए वहां जा रहे हैं मैं उन्हें चुनाव लड़न का ममता बैनर जी का बयान सिर्फ बयान नहीं वो रणनीती है जिस पर पार्टी लंबे समय से काम कर रही है पार्टी रचे में गठबंधन की संभवनाएं तलाश रही है जिससे उसे मजबूती मिले बंगाल चुनाव में भाश्पा की रणनीती टीमसी के आधार वोट से हि हिंदूों को छिटकाने की कोशिश कर रही है वहीं दूसरी और मुस्लिम टीमसी की और रुख कर रहे हैं देश में जम्म कश्मीर और असम के बाद सबसे अधिक मुस्लिम आबादी पक्षिम बंगाल में है दो हजार गयरह के जन्गड़ना के मताबिक रच्च में 27 फीसदी मुस्लिम आबादी है इसके अलावा करीब 24 फीसदी दलित हैं ये टीमसी का बड़ा वोट बैंक है वर्श 2019 के लोगसभा चुनाफ में जब भाश्पा ने बंगाल की 42 में से 18 लोगसभा सीटों पर कबज़ा जमाया तो तुरुनमुल कॉंग्रिस ने चुनावी हरन इतिकार प्रशांद किशोर को विधान सभा चुनाफ के लिए हायर किया इस से पहले 2014 के लोगसभा चुनाफ में भाश्पा यहां केवल दो सीटें जीतने में सफल रही थी जब शुबेंधू अधिकारी समेथ टीमसी के कई नेता भाश्पा में शामिल हुए तो प्रशांद किशोर ने एक टूइट कर संसनी पहला दी उन्होंने एलान कर कहा कि यदी भाश्पा बंगाल चुनाफ में दहाई का आंकड़ा पार करती है तो वो ये स्पेस छोड़ देंगे उनके इस बयान पर बंगाल भाश्पा के उपाध्यक्ष जाय प्रकाश मजुमदार ने कहा कि पक्ष रणनीती के जानकारों का कहना है कि भाश्पा की बंगाल विजय की रणनीती तो साफ दिख रही है पर टीमसी की रणनीती का पता नहीं लग रहा है अंदर खाने से मिली खबरों के अनुसार प्रशांद किशोर की कमपनी आई पैक गुप चुप तरीके से अपनी चुनाव प्रशांद किशोर ये भी तै करने में जुटे हैं कि किस सीट पर किस नेता को उतारने से पार्टी की जीत सुनक्षित हो सकेगी वहीं जो नेता टीमसी छोड़कर भाश्पा में जा रहे हैं उनके मजबूत विकल्प को तलाश करने का काम भी आई पैक कर रही है बंगाल व प्रतिस्ठा का सबाल बन चुका है आजाद सिपाही के विसेश में अभी इतना ही खबरों की और भी अधिक चानकारी के लिए आप पढ़ते रहिए अपना लोख प्रियदानिक अखबार आजाद सिपाही आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें चुड़े रहिए आजाद सिपाही के साथ धन्यवाद